हेलो एवरीवन, मैं हूं गुरमीत और Cook with Gurmeet में आपका स्वागत है। हम सभी ऐसी ही रेसिपी सर्च करते हैं जो कि बनाने में बहुत ही आसान हो, खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी इतनी हो कि कम से कम तेल में ये बन जाए। तो कुछ ऐसी ही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज हम बनाएंगे suji balls जो कि सिर्फ और सिर्फ दो चम्मच तेल से बन जाएगी। तो चलिए इस हेल्दी सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। एक पैन में हम दो कप पानी लेंगे, पानी को गर्म करेंगे और उसमें डाल देंगे हम एक चम्मच नमक, साथ ही डाल देंगे हम एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच chilli flakes. Chilli flakes ना हो तो लाल मिर्च ले लीजिएगा और एक हरी मिर्च को बारीक कट करके मैंने लिया है। इसे करेंगे मिक्स और उसमें डाल देंगे हम एक कप सूजी। यहाँ एक कप सूजी ली है, इसके लिए मैंने दो कप पानी डाला था, तो आप इस रेशो को ध्यान रखें तभी सूजी अच्छे से पकेगी। तो पानी में अच्छे से मिक्स करके हमें सूजी को पकाना है और सूजी को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि कोई लम्ब्स ना रह जाएं। अगर लम्ब्स रह जाएंगे तो सूजी बहुत अच्छे से नहीं बनेगी, उस पर क्रैक्स आ जाएंगे। तो हमें चार से पाँच मिनट तक इस पानी में पकाना है इसे और फिर गैस बंद करके हम इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। और पाँच मिनट के बाद हम चेक करते हैं तो ये देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद हम इसे नीट कर लेंगे और एक इसका डो रेडी कर लेंगे। ये डो रेडी हो चुका है। अब हम हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये हमारे हाथों पे चिपके ना। और अब छोटा सा पोर्शन लेंगे और उसे इस तरह से गोल गोल करके इसकी बॉल रेडी कर लेंगे। और ये देखिए बॉल कितनी स्मूथ है, इस पे कहीं भी क्रैक्स नहीं है। तो इसी तरह से हमें बॉल्स बनानी है। ये देखिए ऐसे बॉल हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ मैं नींबू के साइज़ की बॉल्स बना रही हूँ। अगर आप चाहें तो साइज़ छोटा या बड़ा कर सकते हैं, बट सारी बॉल्स सेम साइज़ की रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। और इसी तरह से बाकी की सारी बॉल्स हम रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए एक कप सूजी से 20 से 22 बॉल्स बन चुकी हैं, मतलब चार लोगों का नाश्ता इससे बन सकता है। तो चलिए अब इन्हें स्टीम करते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्टीमर को पानी डालकर पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लिया है। अगर आपके पास स्टीमर ना हो तो आप कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। कढ़ाई में इस पानी डालकर इस तरह से ये जाली रख दें और उसे कवर करके स्टीम कर लें।
तो इस जाली को थोड़ा सा ग्रीस करेंगे ताकि Suji balls चिपके नहीं। और अब सारी Suji balls को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे कवर करके 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। और 10 मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं और ये हमारी Suji balls अच्छे से स्टीम हो चुकी हैं। इन्हें थोड़ा ठंडा होने देते हैं और रेडी कर लेते हैं तड़का। तो यहाँ तड़के के लिए मैंने एक पैन में सिर्फ दो चम्मच कुकिंग ऑयल लिया है और तेल के गर्म होते से ही डाल देंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा और एक बड़ा चम्मच ले लेंगे हम सफ़ेद तिल। गैस का फ्लेम लो रखें, इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ता। यहाँ 10 से 12 कड़ी पत्ता मैंने लिया है और कुछ कड़ी पत्ते को ऐसे बारीक कट कर लिया है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब डाल देंगे इसमें दो चम्मच खोपरे का बूरा, डेसिकेटेड कोकोनट। ये ऑप्शनल है, आपके पास न हो तो आप स्किप कर दीजिएगा। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने यहाँ पे बहुत ही कम ऑयल यूज़ किया है तो हमारे मसाले जल न जाएं, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। और अब इसमें ऐड कर देंगे दो पिंच हींग, दो मिर्च लाल सूखी हुई। और अब ऐड करेंगे हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच सांभर मसाला। इससे इसका टेस्ट डबल हो जाएगा और हमारी Suji balls बहुत ही टेस्टी लगेंगी। सपोज़ आपके पास सांभर मसाला न हो तो आप पाव भाजी मसाला भी ले सकते हैं। और सपोज़ आप कोई मसाला न नहीं डाल रहे हैं तो आप थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल दें तो सूजी बॉल का कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये हमारी स्टीम करी हुई Suji balls हैं। ये देखिए कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी हैं। अब हम सारी Suji balls को तड़के में मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसालों की कोटिंग Suji balls पे अच्छे से हो जाए। और ये देखिए मसालों की कोटिंग कितने अच्छे से हो चुकी है। अब हम इसे दो मिनट तक कवर करके पकाएंगे ताकि Suji balls के अंदर तक ये मसालों का टेस्ट आ जाए।
और दो मिनट के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। और ये देखिए हमारी Suji Balls रेडी है। थोड़ा सा हरा धनिया इसके ऊपर डाल देंगे और एक नींबू मैं निचोड़ रही हूँ, एक नींबू का रस। आप चाहें तो यहाँ थोड़ी सी शक्कर भी ऐड कर सकते हैं, मैंने शक्कर नहीं ऐड करी है। और ये हमारी Suji Balls रेडी है। बहुत ही टेस्टी है, हेल्दी भी है, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहिए Cook with Gurmeet.